हेलो। हाँ भाई, तो प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा था डायोड के बारे में कुछ। डायोड के एक साइड को पी कहते हैं और एक साइड को एन, और इसे पीएन डायोड या पीएन जंक्शन बोला जाता है। और सिर्फ एक प्रॉपर्टी याद रखनी है कि अगर डायोड आपका फॉरवर्ड बायस्ड है, यानी कि पी साइड जो है वो हायर पोटेंशियल पे है, तो तो वो करंट को अपनी ब्रांच में अलाउ कर देता है। लेकिन अगर एन साइड हायर पोटेंशियल पे है तो उसे हम रिवर्स बायस कहते हैं, और उस सिचुएशन में डायोड की ब्रांच में कोई करंट फ्लो नहीं करता। ठीक है ना। एक आइडियल डायोड के लिए फॉरवर्ड बायस की कंडीशन में ज़ीरो रेजिस्टेंस माना जाता है, यानी आप डायोड को कंडक्टिंग वायर से रिप्लेस कर सकते हो फॉरवर्ड बायस सिचुएशन में। लेकिन अगर आपका डायोड रिवर्स बायस्ड है तो फिर वो इनफाइनाइट रेजिस्टेंस का काम करता है, यानी कि सर्किट ब्रेक जैसा हो जाता है। किसी को कोई डाउट है इसमें? चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं फिर। ठीक है, तो एक मान लो डायोड हमें इस तरह दिया गया है और एक इस तरह से दिया गया है और यहाँ रेजिस्टेंस है और हमने इस तरह से एक बैटरी लगा दी है। मान लो ये सिक्स ओम है, ये थ्री ओम है, ठीक है ना, और ये टू ओम है। ये टेन वोल्ट आपको बताना है करंट थ्रू बैटरी। ट्राई करो। तो ये ऑब्वियसली लोअर पोटेंशियल है और ये हायर पोटेंशियल है। तो यहाँ से अगर आप देखो तो ये हायर पोटेंशियल पे हुआ इस केस में, सॉरी यहाँ बार जो बनेगा, और यहाँ ये हायर पोटेंशियल पे हुआ। तो ये वाला डायोड तो हमें दिख रहा है कि फॉरवर्ड बायस किया गया है और ये वाला डायोड रिवर्स बायस कर दिया गया है। तो इसकी ब्रांच में कोई करंट नहीं जाना चाहिए, तो करंट सिर्फ किधर से फ्लो करेगा, इस तरह से। तो अब आप करंट कैलकुलेट कर सकते हो, वो हो जाएगा वोल्टेज अपॉन आर इक्विवेलेंट। तो टू और सिक्स यानी कि एट ओम सीरीज के अंदर रेजिस्टेंस आ गया, ये मिल जाएगा फाइव बाय फोर एम्पियर। कोई दिक्कत? ठीक है, तो काफ़ी आसान है, हमें सर्किट सॉल्व करना आता ही है। बस डायोड से एक चीज़ चेंज हो गई कि फॉरवर्ड बायस्ड है या रिवर्स बायस्ड है, ये देख के हम उसे उसकी ब्रांच में करंट लेंगे या नहीं लेंगे, बस ये एक एडिशनल चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, उसके बाद हमने ये भी देखा था कि डायोड नॉन ओमिक डिवाइस है, तो इसके लिए आप डायनामिक रेजिस्टेंस बताते हो। तो मान लो कि किसी डायोड के लिए ग्राफ हमें दिया हुआ है, यहाँ वोल्टेज, यहाँ करंट मिली एम्पियर में। एक वोल्ट पे और 1.2 वोल्ट पे करंट को मेजर किया गया और यहाँ से हमें मिला है 10 मिली एम्पियर और 15 मिली एम्पियर। तो आपको इसका डायनामिक रेजिस्टेंस बताना है, बताओ। हाँ भाई, तो डायनामिक रेजिस्टेंस के लिए फॉर्मूला जो हमारे पास था वो था delta V by delta I. तो यहाँ डेल्टा वी आप देख सकते हो वोल्टेज में चेंज किया गया है 0.2 वोल्ट का, अपॉन करंट में चेंज जो है वो है 5 मिली एम्पियर का, 5 मिली एम्पियर यानी 10 की पावर माइनस थ्री एम्पियर। इसे आप सॉल्व करोगे आपको मिलेगा 40 ओम, ठीक है ना। तो इस डायोड के लिए डायनामिक रेजिस्टेंस कितना है, 40 ओम है। तो बस ऐसे ही आसान आसान सवाल डायोड के ऊपर पूछे जा सकते हैं। मेनली सर्किट वाले कई क्वेश्चन भी एचसीवी में आपको मिल जाएँगे। आगे बढ़ते हैं थ्योरी में, जो है टाइप ऑफ डायोड्स। तो अलग-अलग टाइप के डायोड का अलग-अलग पर्पस होता है। जैसे सबसे पहले फोटो डायोड, ठीक है ना। तो फोटो डायोड जो है उसके अंदर basically current flow, current flow is controlled, is controlled using light. तो वही मेन चीज़ हमें पता है कि भाई ज़्यादातर इलेक्ट्रॉन्स तो कहाँ रहते हैं, वैलेंस बैंड के अंदर रहते हैं, है ना। और जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में जाएँगे उतना अच्छा करंट फ्लो हो पाएगा। तो जब सफिशिएंट वेवलेंथ की लाइट, ये एनर्जी का कुछ जो गैप होगा, फर्मी एनर्जी गैप, उतनी एनर्जी के फोटॉन्स यानी सफिशिएंट एनर्जी या वेवलेंथ आप कह सकते हो, लाइट when incident, तो large number of electron hole pair, large number of electron hole pair are generated. कई सारे इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होते हैं क्योंकि वह एनर्जी मिलती है, इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट होकर कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं। इसकी वजह से हम कह देते हैं कि कंडक्टिविटी इंक्रीजेस, ठीक है ना। तो एक लाइन में अगर कहा जाए तो आप कह सकते हो current through the diode, current through the diode is controlled by intensity of light, by intensity of light. जितनी ज़्यादा इंटेंसिटी की आप लाइट गिराओगे, ऑब्वियसली सफिशिएंट वेवलेंथ की होनी चाहिए, उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होल पेयर बनेंगे और उतना ज़्यादा सर्किट के अंदर करंट फ्लो कर सकेगा। क्लियर है कि नहीं? सिंबल के लिए हम यूज़ कर लेते हैं, बस आपको एक डायोड बनाना है और उसके ऊपर एक गोला बना देना है, तो ये कहलाता है फोटो डायोड। तो अगर ये किसी सर्किट के अंदर दिया हुआ है तो सिर्फ याद रखो, जब सफिशिएंट वेवलेंथ की लाइट इसके ऊपर गिरेगी तभी ये ऑपरेट कर पाएगा। क्लियर है? थ्योरेटिकली है, ठीक है ना। सेकेंड टाइप का डायोड जो होता है उसे हम कहते हैं light emitting diode, light emitting diode या फिर एलईडी। तो ये सबने देखा होगा रिमोट वगैरह में छोटी-छोटी लाइट्स जो आती हैं दिवाली पे, ठीक है ना, उनमें एलईडीज लगे होते हैं। तो किसे बोला जाएगा लाइट एमिटिंग डायोड? अब देखो कंडक्शन बैंड के अंदर कुछ इलेक्ट्रॉन्स जा चुके हैं, लेकिन वो लंबे समय के लिए कंडक्शन बैंड में नहीं रह पाते, है कि नहीं। वो वापस से अपने होल्स के अंदर गिरते हैं या किसी भी होल के अंदर गिरते हैं और डिस्ट्रॉय हो जाते हैं एक तरह से। तो जब कोई इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड से ट्रांजिशन करता है वैलेंस बैंड में, तो जो भी एनर्जी गैप है डेल्टा ईजी, उस एनर्जी का वो एक फोटोन बाहर रिलीज करता है। जैसे कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांजिशन होता था, सेम केस में यहाँ पे ट्रांजिशन होता है। तो मैं लिख सकता हूँ when electron makes a transition from conduction band to valence band, it emits a photon. It emits a photon. वो एक फोटोन एमिट करता है। और if the wavelength of emitted photon, if the wavelength of emitted photon lies in the visible range, अगर विजिबल रेंज के अंदर उसकी वेवलेंथ लाई कर जाएगी, जो कि 380 नैनोमीटर से लेके 780 नैनोमीटर तक रेंज है हमारी, इसमें लाई कर जाएगी, तो we can see the emitted light, we can see emitted light.
ठीक है ना, तो फिर वो डायोड क्या होता है, चमकने लग जाता है। तो ऐसे डायोड को हम क्या कह देते हैं, एलईडी कह देते हैं, ठीक है। अब कुछ जैसे कि जो फेमस वाले हैं सिलिकॉन और जर्मेनियम, उनके लिए जो लाइट एमिट की जाती है वो इंफ्रारेड रीजन में लाई करती है, इंफ्रारेड रीजन। तो हमारे घरों में जो डिवाइसेस में होता है सेमीकंडक्टर, वो ऑब्वियसली कुछ मिक्सचर रहता है, कुछ अलॉय रहता है, ताकि वो विजिबल रेंज में लाई करे और आपको एलईडी दिख सके। मेन चीज़ जो याद रखनी है वो यही है कि जब सफिशिएंट, मतलब कुछ टाइम के बाद इलेक्ट्रॉन जब नीचे डी एक्साइट होता है तो वो एनर्जी गैप की इक्वल एनर्जी का फोटोन रिलीज करता है, और वो फोटोन आपको दिख सकता है अगर उसकी वेवलेंथ विजिबल रेंज में लाई करे तो, ठीक है। चलो, ये जो तीसरे टाइप का है वो थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसे हम कहते हैं जेनर डायोड। हम्म, तो सबसे पहले तो इसका सिंबल थोड़ा सा अलग होता है, हल्का सा बेंडेड बनाई जाती है इसका जो एन साइड है उसे, इसे हम कहते हैं जेनर डायोड। अब आपको एक चीज पता है, if a diode is reverse biased, if a diode is reverse biased, a very small current, a very small current flows through it. जिसे हम क्या कहते थे, बहुत छोटा सा करंट जो फ्लो करता है ऐसी सिचुएशन में, उसे हम कहते थे रिवर्स सैचुरेशन करंट, है ना। और एक पॉइंट था, the current is not affected, current is not affected if reversed potential, reverse biasing potential is increased. अगर आप रिवर्स बायसिंग का पोटेंशियल इंक्रीज भी करते जाओगे तो भी करंट पे कुछ फर्क नहीं पड़ता था, है कि नहीं। पर एक चीज थी, at breakdown voltage, at breakdown voltage reverse biasing के केस में A large current, a large current starts flowing through the diode, flowing through the diode. याद है वो graph? Causing breakdown of diode, causing breakdown of diode. तो जीनर डायोड जो है आपका वो ब्रेकडाउन वोल्टेज पर ही काम करता है, ठीक है ना। ग्राफ अगर सबको याद हो तो ऐसा कुछ ग्राफ बना था, या नी पॉइंट वोल्टेज आया था, रिवर्स सैचुरेशन करंट था और फिर अचानक से बढ़ गया था। तो ये था आपका ब्रेकडाउन वोल्टेज, इसे हमने वी जेड से कहा था, ठीक है ना। तो इसी ब्रेकडाउन वोल्टेज को हम जेनर वोल्टेज भी कहते हैं। ब्रेकडाउन वोल्टेज को आप जेनर वोल्टेज भी कहते हो। अब बात यह कि ब्रेकडाउन दो तरीके से हो सकता है। पहले टाइप का ब्रेकडाउन जो होता है जिसे हम जीनर ब्रेकडाउन कहते हैं, क्या है वो, ठीक है ना। तो जेनर ब्रेकडाउन होता है due to strong electric field. आपने बहुत ज़्यादा रिवर्स वोल्टेज लगाया तो इलेक्ट्रिक फील्ड डिप्लीशन लेयर में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। Due to strong electric field the bonds, the bonds basically silicon silicon bonds example के तौर पे break, releasing many free electrons, है कि नहीं। तो जीनर ब्रेकडाउन के केस में क्या होता है कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आपने इतना ज़्यादा पोटेंशियल लगा दिया कि जो बॉन्ड्स थे एटम्स के बीच के वो ब्रेक हो जाते हैं और ढेर सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, ठीक है ना। इस वजह से लार्ज करंट आ जाता है, कॉजिंग लार्ज करंट। तो ऐसा ब्रेकडाउन जो होता है उसे तो आप जीनर ब्रेकडाउन कहते हो, और ऐसा ब्रेकडाउन जिस डायोड में होता है उसे आप जीनर डायोड कहते हो। एक सिमिलर तरीके का ब्रेकडाउन होता है जिसे हम कहते हैं एवलांच ब्रेकडाउन, एवलांच ब्रेकडाउन। तो इसके अंदर क्या हो जाता है, जो माइनॉरिटी कैरियर्स हैं, minority carriers acquire large kinetic energy, क्योंकि आपने ब्रेकडाउन वोल्टेज तो लगा ही रखा है, वोल्टेज काफी हाई है, लार्ज काइनेटिक एनर्जी, ओके, and they collide, basically वो कोलाइड करते हैं with valence electrons, breaking the bonds, breaking bonds causing large current. तो ऐसे ब्रेकडाउन को आप कहते हो एवलांच ब्रेकडाउन, और ऐसा ब्रेकडाउन जिस डायोड में होता है उसे हम कहते हैं एवलांच डायोड, ठीक है ना। तो दोनों में एक ही चीज होती है, दोनों में ही सिलिकॉन सिलिकॉन बॉन्ड्स ब्रेक होते हैं, पर जीनर ब्रेकडाउन के केस में वो बस स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ब्रेक हो जाते हैं, जबकि एवलांच के केस में माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की कोलिजन की वजह से बॉन्ड ब्रेक होता है। किसी भी तरीके से अगर बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएँगे तो ढेर सारे इलेक्ट्रॉन्स हमें मिल जाएँगे जो कि ढेर सारे करंट फ्लो करा देंगे, और इसे आप क्या कह दोगे, ब्रेकडाउन कह दोगे, ठीक है ना। अब दोनों से ही एक खास बात है जो आपको याद रखनी है, once breakdown occurs, once breakdown occurs, the potential difference, the potential difference across the Zener diode, the Zener diode does not change, does not change, ठीक है ना, no matter how much current flows through it, no matter how much current flows through it or how much potential difference, how much potential difference is applied by the battery, is applied by the battery. तो इसका एक बड़ा ही लार्ज एप्लीकेशन जो है वो स्टेबलाइजर में होता है, वोल्टेज स्टेबलाइजर घरों में पहले हुआ करता था, ठीक है ना। टीवी के साथ, फ्रिज के साथ लोगों को एक डब्बा रखना पड़ता था जिसे वो स्टेबलाइजर कहते थे। आजकल तो वो इनबिल्ट आता है। तो कहने का मतलब ये है कि मान लो आपके पास ये एक बैटरी है, ठीक है ना, और यहाँ मैंने एक जीनर डायोड लगा दिया है इस तरह से, और यहाँ आपका कोई अप्लायंस है, कीमती अप्लायंस, जिसको आप खराब होने से बचाना चाहते हो। मान लो कि उसका रेजिस्टेंस 10 ओम है, ठीक है ना, और यहाँ आपको दिया गया है कि ब्रेकडाउन वोल्टेज, ब्रेकडाउन वोल्टेज ये मान लो कि आपका 50 वोल्ट है। तो इसका मतलब ये है कि जीनर डायोड के अक्रॉस वोल्टेज 50 वोल्ट से ज़्यादा जा ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। ये अपने आप को इस तरह से एडजस्ट कर लेता है।
तो अगर हम देखें तो बैटरी से करंट तो कितना निकल के आएगा, आई की वैल्यू जो बैटरी से निकल के आएगा वो आएगी हंड्रेड बाई टेन, यानी कि टेन एम्पियर। लेकिन क्योंकि आपके जीनर डायोड के अक्रॉस पोटेंशियल नहीं बदल सकता, तो इसके अक्रॉस भी पोटेंशियल नहीं बदल सकता आपकी अप्लायंस के अक्रॉस, यानी कि इसके अंदर जो करंट फ्लो करने वाला है उसकी वैल्यू तो फिक्स है, वो हो जाएगी वी जेड बाई टेन, यानी कि पाँच एम्पियर। तो जितना भी एडिशनल करंट आएगा वो सारा डायोड से फ्लो कर जाएगा। हमेशा आपके डिवाइस के अंदर तो कितना करंट ही जा रहा होगा, पाँच एम्पियर करंट ही जा रहा होगा, तो हमारी डिवाइस खराब नहीं होगी। अचानक से वोल्टेज अगर बढ़ भी जाता है तो जो भी एक्सेस करंट ब्रांच में आ रहा था वो सब डायोड से पास कर जाएगा। आपका रजिस्टर क्या रहने वाला है, हमेशा सेफ रहने वाला है। बात समझ आई? तो सबसे ज़रूरी चीज़ आपको सिर्फ यही याद रखनी है कि आपके डायोड से करंट कितना भी जा सकता है, लेकिन potential difference across the Zener diode does not change. समझ आया क्या? थोड़ा बहुत आइडिया अगर किसी को स्टेबलाइजर का है, किसी ने देखा है अगर स्टेबलाइजर उसका पर्पस, तो अब शायद आपको पर्पस समझ आया होगा कि इसलिए घरों में स्टेबलाइजर को इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो देखो जरा एक क्वेश्चन देख लेते हैं। तो मान लो ये हमारे पास बैटरी है इस तरह से, ठीक है ना, और यहाँ मैंने एक रेजिस्टर लगा दिया है, जैसे मान लो ट्वेंटी ओम का, और बैटरी मैं ले लेता हूँ फोर्टी वोल्ट की, और ब्रेकडाउन वोल्टेज हमें पता है, ब्रेकडाउन वोल्टेज ये मान लो आपको दिया गया है टेन वोल्ट। ठीक है, तो आपको बताना है करंट थ्रू द डायोड, कितना करंट डायोड से फ्लो करेगा। ट्राई करो। ठीक है, तो देखो यानी कि डायोड के अक्रॉस वोल्टेज टेन वोल्ट ही रहने वाला है, तो इसके अक्रॉस भी वोल्टेज टेन वोल्ट ही रहेगा। तो रजिस्टर में अगर करंट बोला जाए तो रजिस्टर के अंदर करंट की वैल्यू रहेगी टेन बाई ट्वेंटी, यानी कि पॉइंट फाइव एम्पियर। तो यहाँ तो हमेशा पॉइंट फाइव ही जाएगा। अच्छा, बैटरी से कितना निकल रहा है, तो बैटरी से निकलने वाला करंट हो जाएगा फोर्टी बाई ट्वेंटी, यानी कि टू एम्पियर। तो यहाँ से दो एम्पियर आ रहा है, पॉइंट फाइव जा सकता है इसके अंदर, तो बचा हुआ सारा करंट किसमें से जा रहा होगा, आपके डायोड में से। तो I three आ जाएगा टू माइनस पॉइंट फाइव, यानी कि वन पॉइंट फाइव एम्पियर।
चलो एक क्वेश्चन और ट्राई कर लेते हैं जैसे, ठीक है ना। मान लो कि हमें ये दिया गया है इस तरह से, तो ब्रेकडाउन वोल्टेज मैं दे देता हूँ, ये मान लो कि 10 वोल्ट है और यहाँ मैंने लगा दी है 30 वोल्ट की बैटरी, और यहाँ एक रेजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस मान लो कि दिया गया है आपको 2 ओम, और यहाँ भी एक रेजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस आपको दिया गया है मान लेते हैं 6 ओम, ठीक है ना। तो आपको जो बताना है वो बताना है current through diode, current through diode कितना फ्लो करेगा। ट्राई करो सभी लोग, डायोड को थोड़ा सा अच्छा बना दें, और गंदा हो गया। चलो ट्राई करो। तो यहाँ डिफरेंस ये है कि जो आपका जीनर डायोड है वो फॉरवर्ड बायस्ड है, ना कि रिवर्स बायस्ड। तो अगर वो रिवर्स बायस नहीं है तो उसमें ब्रेकडाउन नहीं होगा और नॉर्मल डायोड की तरह बिहेव करेगा, यानी सर्किट आपका ऐसा बनेगा ये। और फॉरवर्ड बायस में हमें पता है डायोड एक कंडक्टिंग वायर बन जाता है, ये सिचुएशन, ठीक है ना। तो अब यहाँ से आप सीधा-सीधा देख सकते हो कि जो आपका 2 ओम रेजिस्टर है ये तो शॉर्ट सर्किट हो गया है। क्यों ये शॉर्ट सर्किट हो गया? क्योंकि इसके दोनों एंड सेम पोटेंशियल पे हैं, तो करंट जो है वो इस तरह से फ्लो करने वाला है और करंट बड़ी आसानी से आ जाएगा थर्टी बाई सिक्स यानी कि 5 एम्पियर। तो ये चीज़ याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्या कि Zener diode, Zener diode acts as breakdown diode only if it is reverse biased, if it is reversed biased. In forward bias situation, It acts as a conducting wire, as a conducting wire. बात समझ आई? तो जेनर डायोड कभी भी क्वेश्चन में देखे तो पहली चीज जो चेक करनी है वो यही है कि भाई रिवर्स बायस तो होना चाहिए, तभी वो पूरी स्टेबलाइजर की जो राम कहानी है वो काम कर पाएगी। अरे बोलो समझ आया कि नहीं? हाँ या ना तो बता दो। ठीक है, तो अब शायद सब समझ गए होंगे। अगली चीज है PN junction, PN junction as a rectifier, as a rectifier. चलो, तो अब हमने एक काम तो देख लिया सर्किट में करंट को रेगुलेट करने के लिए, देख लिया आपने डायोड लगा सकते हैं। दूसरा एप्लीकेशन देख लिया सर्किट में अपने अप्लायंस के अक्रॉस वोल्टेज रेगुलेट करने के लिए, जो कि जेनर डायोड से हमने कर लिया। तीसरा इसका यूज जो है वो एज अ रेक्टिफायर है। रेक्टिफायर का मतलब होता है, रेक्टिफायर ये basically used to convert alternating current into direct current. अगर आप एसी को डीसी में बदलना चाहते हो तो वो भी आप इस छोटे से डायोड से कर सकते हो। और कैसे, तो देख लेते हैं। दो तरह के रेक्टिफायर होते हैं। पहला कहलाता है हाफ वेव रेक्टिफायर, और इसका नाम हाफ वेव रेक्टिफायर क्यों है ये थोड़ी सी देर में ही समझ आ जाएगा। मान लो कि यहाँ पे हमारे पास एक एसी सप्लाई दिया गया है वोल्टेज का, यहाँ आपने एक डायोड लगा दिया और यहाँ आपका कोई रेजिस्टर है, ठीक है ना। तो अगर इनपुट डायग्राम में बनाऊं voltage with respect to time तो कुछ इस तरह का बनेगा। एसी है हमारे पास, इनपुट आपका ये है। अब बात ये एसी में होता क्या है कि डायरेक्शन ऑफ करंट लगातार बदलती रहती है। तो शुरुआत में अगर ये हायर पोटेंशियल है और ये लोअर पोटेंशियल है तो शुरुआत में तो आपका जो डायोड है वो फॉरवर्ड बायस्ड हो गया, तो वो तो बड़ी आसानी से करंट को फ्लो होने देगा। लेकिन जैसे ही करंट अपनी डायरेक्शन बदलेगा और ये बनेगा आपका नेगेटिव और ये बनेगा आपका पॉजिटिव, अब आपका डायोड रिवर्स बायस हो जाएगा, तो वो करंट को फ्लो ही नहीं होने देगा। अरे बात समझ रहे हो कि नहीं?
फिर थोड़ी देर बाद क्या होगा, फिर से आपकी बैटरी में ऊपर हायर पोटेंशियल होगा, फिर नीचे लोअर पोटेंशियल होगा, है कि नहीं। तो करंट फ्लो किया, फिर आधे साइकिल तक नहीं किया, फिर फ्लो किया, फिर आधे साइकिल तक नहीं किया। तो बेसिकली जो नेगेटिव वाला वोल्टेज था वो एलिमिनेट हो गया। तो अब आपका वोल्टेज एक ही साइकिल में रह जाता है, एक ही साइड पे रह जाता है। तो अगर देखा जाए तो यूनिडायरेक्शनल आउटपुट हमें मिल रहा है, और बेसिकली इसने एक पूरी वेव को आधे में कन्वर्ट कर दिया है, क्योंकि आधे टाइम के लिए ही सिर्फ वेव रह पाती है, इसलिए इसे कहते हैं हम हाफ वेव रेक्टिफायर। ठीक है ना। Basically current only passes, current only flows when diode is forward biased, when diode is forward biased. कोई दिक्कत किसी को? बोलो भाई, हाँ है ना, फटाफट। ठीक है ना। तो सेकंड टाइप का जो है उसे हम कहते हैं full wave rectifier. Full wave rectifier. अभी क्या हो रहा था, सिर्फ जब वोल्टेज पॉजिटिव है तभी सर्किट में करंट था या रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज था, बाकी टाइम पे कोई आउटपुट नहीं मिल रहा था। अब मुझे चाहिए फुल वेव रेक्टिफायर, यानी मैं पूरा का पूरा वेव चाहता हूँ पर रेक्टिफाइड। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ एक कॉइल लेते हैं, यहाँ एक कॉइल लेते हैं, ये इंडक्टर्स हैं, तो ये म्यूचुअली इंड्यूस करके सेम करंट दूसरे सर्किट में भी ले आएँगे, है कि नहीं। और आपके पास ये एक रेजिस्टर आ जाता है। यहाँ पर दो डायोड इस्तेमाल कर लिए जाते हैं इस केस में, एक डायोड हम यहाँ इस्तेमाल कर लेते हैं और एक डायोड हम यहाँ इस्तेमाल कर लेते हैं। इसे मैं D1 बोल देता हूँ, इसे मैं D2 बोल देता हूँ। ये रेजिस्टेंस R है मान लो, तो वही आपका इनपुट तो वही है, ये आपने इनपुट दिया है, ठीक है ना, ऑल्टरनेटिंग। मैं जानना चाहता हूँ क्या होगा शुरुआत में, जब ये हायर पोटेंशियल पे होगा और ये लोअर पोटेंशियल पे होगा, तो ऑब्वियसली ये D1 जो है फॉरवर्ड बायस्ड है, तो करंट इस तरह से फ्लो करेगा, है कि नहीं। यानी रेजिस्टर में करंट फ्लो किया राइट से लेफ्ट की तरफ, अगले ही पल क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। तो अब D2 forward biased है और D1 reverse biased है, तो करंट इधर से फ्लो करेगा, यानी कि करंट कुछ इस तरह से फ्लो करेगा।
तो अभी भी रेजिस्टर में करंट किधर से फ्लो किया? राइट से लेफ्ट। तो पूरे के पूरे साइकिल के लिए मैं कह सकता हूँ कि रेजिस्टर में जो करंट है उसकी डायरेक्शन फिक्स हो गई है और वो है राइट से लेफ्ट। तो ये आपको मिल जाता है आउटपुट वोल्टेज, और इसे हम कह देते हैं क्या? Full wave rectifier. समझ आया कि नहीं? बेसिकली शॉर्ट में अगर मैं लिखूं तो one diode, one diode is forward biased at a time, at a time causing direction of current, causing direction of current in resistor to remain same, to remain same for whole cycle. Clear? बताइए कोई समस्या? तो अगली छोटी सी टॉपिक है वेव रेक्टिफायर में सिर्फ ये याद रखना कि हाफ वेव क्या होता है, फुल वेव क्या होता है। अगला टॉपिक जो हमें देखना है वो है लॉजिक गेट्स, ठीक है ना, लॉजिक गेट्स। तो ये काफी आसान टॉपिक है, आपने पहले हो सकता है पढ़ा हुआ भी हो। तो लॉजिक गेट किसे बोला जाता है? बेसिकली हम डायोड्स का कुछ ऐसा सेटअप बनाते हैं जो कि कुछ पर्टिकुलर इनपुट पे कुछ पर्टिकुलर आउटपुट आपको देते हैं, ठीक है। तो आप कह सकते हो लॉजिक गेट होते हैं basically circuit elements, circuit elements which give output, output signal for specific input signal. कुछ पर्टिकुलर इनपुट सिग्नल जब आप देते हो तो उसके करस्पॉन्डिंग वो एक आउटपुट सिग्नल देते हैं। अब एक चीज याद रखना, कभी भी अगर आप हाई वोल्टेज देते हो सिग्नल देते समय तो उसे हम वन से रिप्रेजेंट करते हैं, और सिमिलरली लो वोल्टेज अगर आप सप्लाई करते हो डिजिटल सिग्नल के अंदर तो उसे हम जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये बाइनरी तरीका यूज किया जाता है हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज को बताने के लिए, ठीक है ना। अब कई तरह के लॉजिक गेट्स होते हैं, कुछ स्टैंडर्ड हैं जो हमें याद रखने हैं, बाकी आप अपनी मर्जी से कंबाइन करके लॉजिक गेट बना सकते हो। तो जो स्टैंडर्ड है उन्हें देख लेते हैं। सबसे पहले आता है हमारे पास एंड गेट, ठीक है ना। एंड गेट का सिंबल जो हम यूज करते हैं वो ये है, इस तरह से। तो ऑब्वियसली इसके अंदर दो इनपुट रहते हैं ए और बी, और उसके करस्पॉन्डिंग एक आउटपुट रहता है वाई, ठीक है ना। तो अब या तो आप ए में वन या ज़ीरो दे सकते हो, यानी हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज। सिमिलरली बी में आप हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज दे सकते हो, तो उसके करस्पॉन्डिंग रिजल्ट क्या मिलेगा वो हमें बताना होता है, ठीक है ना। इसे याद रखने का तरीका मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप ऐसा सर्किट इमेजिन करो कि इस तरह से एक बैटरी लगी हुई है, ठीक है ना, और दो स्विच हैं आपके पास, S1 और S2, और यहाँ आगे आपके पास एक बल्ब है, ठीक है, और यहाँ फिर से अर्थिंग कर दी गई है। इसको नाम दे दो ए और इसको नाम दे दो बी। ये दोनों इनपुट की तरह ट्रीट करो। अगर आपको बल्ब जलाना है, अगर आपको बल्ब जलाना है तो फिर दोनों स्विच बंद होने चाहिए, एक स्विच बंद होना चाहिए। किस केस में बल्ब जलेगा बोलो, किस केस में बल्ब जल सकता है? हम जानते हैं कि अगर बल्ब को आप जलाना चाहते हो तो both should be closed, both should be closed. इसलिए मैं ऐसे याद रखता हूँ ए एंड बी दोनों के दोनों क्लोज होने चाहिए अगर आपको बल्ब जलाना है। तो इसके लिए जो हम याद रखते हैं वो ये है कि high output, high output only if both inputs, both inputs are high. ये हाई आउटपुट तभी देगा जब दोनों ही इनपुट हाई हो। अगर एक भी लो हो गया, एक भी स्विच ओपन होगा, तो फिर ये लो इनपुट ही देने वाला है, ठीक है। अब इसके लिए ये यूज कर सकते हैं हम A dot B, Y is equal to A dot B. Dot को मल्टीप्लिकेशन की तरह ट्रीट करना, क्योंकि आपसे कहा जाएगा ट्रूथ टेबल बनाने के लिए। ट्रूथ टेबल क्या होती है? सारी सिचुएशन जो पॉसिबल है उन्हें कंसिडर करो और उनके करस्पॉन्डिंग रिजल्ट लिख दो। वैसा नहीं है कि ये मेंस में नहीं पूछा गया, ये पूछा जा चुका है choose the correct truth table के नाम से। तो यहाँ मैं ए ले लेता हूँ, यहाँ मैं बी ले लेता हूँ, यहाँ मैं वाई ले लेता हूँ। तो एक तो हो सकता है दोनों को आप लो दो, दोनों को हाई दो, एक को लो एक को हाई, फिर इसको हाई और इसको लो। तो देख लो जरा, ए इंटू बी अगर आप करते हो तो zero into zero zero, one into one one, zero into one zero, one into zero zero. तो सिर्फ एक केस के अंदर हाई आउटपुट मिलेगा आपको, कब? जब दोनों ही क्या रहते हैं, हाई रहते हैं। कोई दिक्कत किसी को? बोलो।
सेकेंड गेट जो हम पढ़ते हैं वो हो जाता है हमारा और गेट। तो और गेट का सिंबल कुछ इस तरह का होता है, दो इनपुट रहते हैं इसमें भी और एक आउटपुट रहता है। इसको मैं इस तरह से समझता हूँ कि मान लो आपके पास एक बैटरी है इस तरह से, अगर बल्ब की तरह आप याद रखना चाहते हो क्योंकि उससे हेल्प मिलती है एक तरह से इमेजिन करने में। तो इसका रियल लाइफ सर्किट जब हम बनाते हैं तो हम ऐसा बना देते हैं कि एक बैटरी है मान लो, यहाँ अर्थिंग हो रखी है और यहाँ आपके पास दो स्विच हैं और फिर आपके पास एक बल्ब है। तो अगर आप ये बल्ब जलाना चाहते हो तो क्या दोनों स्विचेस का बंद होना ज़रूरी है या एक के बंद होने से भी काम हो जाएगा? एक भी बंद हुआ तो आपका बल्ब जो है वो जल जाएगा, है कि नहीं? तो इसके लिए जो यूज़ करते हैं हम एक्सप्रेशन वो हो जाती है ए प्लस बी, यानी कि even if, even if one output, one input is high, output is high. एक भी अगर हाई हुआ तो आउटपुट आपका हाई हो जाएगा। ये काम हो जाता है और गेट का। तो इसकी ट्रूथ टेबल अगर आप बनाओ तो वो भाई कैसी बन जाएगी, बड़ा ही आसान है, ठीक है ना। यहाँ मैं ए ले लूँगा, यहाँ मैं बी ले लूँगा, यहाँ मैं वाई, 0 0 1 1 0 1 1 0। तो जब दोनों 0 0 हैं तो 0 प्लस 0 आपको 0 ही देने वाला है। दोनों 1 1 है तो 1 प्लस 1 2 मत लिख देना, 1 ही होता है। हाई का मतलब हाई। 0 और 1, 0 प्लस 1 वो भी 1 होता है और 1 प्लस 0 वो भी क्या होता है, 1 होता है। तो सिर्फ एक केस है जिसमें लो आउटपुट मिलता है, जब दोनों ही क्या हो, लो हो। बात समझ आ रही है, क्लियर है क्या? तीसरा गेट जो हम पढ़ते हैं उसे हम कहते हैं नॉट गेट. तो नॉट गेट इस तरह से शो कर दिया जाता है। सारा काम इस सर्कल का है, जो छोटा सा सर्कल आगे बनाया गया है ना, उसका मतलब होता है इनपुट को रिवर्स करना। तो basically output is opposite of input, ठीक है ना, output is opposite of input. उसके लिए अगर आप ट्रूथ टेबल बनाते हो जैसे ये ए, ये बी और बी तो है ही नहीं इसमें, एक्स्ट्रा बन गया एक, इसमें तो एक ही इनपुट है और एक आपका आउटपुट है। उसके लिए अगर आप एक्स यहाँ लेते हो और यहाँ वाई लेते हो तो सिंबल यूज करते हैं वो करते हैं y is x bar. Bar का मतलब हो जाता है उल्टा कर देना, तो ये ज़ीरो या वन हो सकता है, तो ये वन और ज़ीरो हो जाता है, उसका सिर्फ क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है। तो सबसे आसान गेट यही है, not gate, याद रखना है। यानी हाई का लो आउटपुट, लो का हाई आउटपुट। क्लियर है? अब हम क्या करते हैं, कंबाइन करने लग जाते हैं और फॉर्म कर लेते हैं जैसे नैंड गेट। तो नैंड गेट होता है बेसिकली एंड गेट के आगे आप नॉट लगा देते हो, यानी एंड गेट का जो आंसर आने वाला था उसे आपको रिवर्स कर देना है। ये आपका एंड गेट था, यहाँ एक नॉट लगा दो, ये आपका ए, ये बी और ये वाई। तो एंड गेट क्या हुआ करता था, वाई हुआ करता था ए डॉट बी, याद करो एंड में मल्टीप्लाई करके देखते थे ना, दोनों को हाई होना चाहिए, तो उसके ऊपर मैं क्या लगा दूंगा, बस एक बार लगा दूंगा, यानी जो भी ए डॉट बी का आंसर आ रहा है उसका ऑपोजिट मुझे क्या करना है, कर देना है। तो उसे आप कह देते हो क्या, AND gate, NAND gate sorry. तो जैसे बताओ, ये ए है, ये बी है, ये वाई है, जीरो जीरो ले लेता हूँ, one one zero one one zero, तो जीरो इंटू जीरो ये जीरो आने वाला था पर उल्टा कर देंगे तो आ जाएगा वन, वन इंटू वन ये वन आने वाला था पर उल्टा कर देंगे तो zero, zero into one zero आने वाला था उल्टा हो जाएगा वन, वन इंटू जीरो जीरो आने वाला था उल्टा हो जाएगा वन। अरे समझ आ रहा है कि नहीं? आसान सा है, ए डॉट बी करो और बार लगाए उसका मतलब आप उसे उल्टा कर दो। और आखिरी टाइप का जो स्टैंडर्ड गेट है वो कहलाता है नॉर गेट, यानी और के आगे आपको not gate लगा देना है। तो सिंबल कैसा हो जाएगा, ये आपका ए, ये आपका बी, ये आपका और गेट हुआ, एक डॉट यहाँ पे लगाया और यहाँ मैंने कर दिया वाई। तो वाई बेसिकली हो जाता है ए प्लस बी होता है और गेट, अपॉन हम लगा देते हैं एक बार, ठीक है ना। तो इसके लिए ट्रूथ टेबल अगर मैं बनाता हूँ, तो ये मान लो आपका ए है, ये बी है, ये वाई है, zero zero one one zero one one zero. तो यहाँ तो ऐड करना है, जीरो प्लस जीरो जीरो आना चाहिए था, उल्टा कर दोगे तो one, one plus one one आना चाहिए था, उल्टा कर दोगे तो zero, zero plus one one आना चाहिए, उल्टा कर दो zero, one plus zero one आना चाहिए, उल्टा कर दो जीरो। क्लियर है कि नहीं? तो अगर आपको पर्पस याद है तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। हमेशा इनको इस एक्सप्रेशन में लाने की कोशिश करो, ए प्लस बी या ए डॉट बी के में। इसमें आपको दो लॉ याद रखने हैं जिन्हें हम डी मॉर्गन्स लॉ कहते हैं, ठीक है ना। क्या होता है डी मॉर्गन्स लॉ? तो ये आपको सॉल्व करने में आसानी देगा। कहीं आपको ए डॉट बी बार मिल गया है तो उसे आप लिख सकते हो ए बार प्लस बी बार, यानी ए का उल्टा प्लस बी का उल्टा। और सेकेंड लॉ है, अगर आपके पास ए प्लस बी का बार है तो उसे आप कर सकते हो A bar dot B bar. बात समझ आई कि नहीं? तो ये चीज़ हमें कई बार हेल्प कर देगी, ठीक है। तो जैसे एक एग्जांपल मैं आपको करके बता देता हूँ। तो मान लो कि यहाँ पे एक और गेट दिया गया था, ये आपका ए है, ये आपका बी है, और ये दोनों इनपुट जाके लगते हैं एक एंड गेट में, और यहाँ आपका आउटपुट है एक्स। तो आपको इसके लिए ट्रूथ टेबल बताना है, ठीक है ना। मुझे इसके लिए मान लो ट्रूथ टेबल बनाना है, तो कैसे बनाएंगे देखो, किसी ने अपनी मर्जी से कोई सर्किट बना के दिया है। सबसे पहले तो ए ले लो, बी ले लो और एक्स ले लो, जो आपका आउटपुट है। Zero zero one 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 zero zero one, ये चार पॉसिबिलिटीज़ हैं। मैं क्या करूँगा, मैं फाइनल एक्सप्रेशन निकाल लूँगा। जैसे ये ए है और ये बी है, तो यहाँ जो मुझे आउटपुट मिला होगा वो क्या मिलना चाहिए था, ये और गेट है, यानी आपको ए प्लस बी मिला होगा यहाँ से, सिमिलरली ये ए है तो घूम के यहाँ जा रहा है ए, तो ये हुआ ए और ये यहाँ से इनपुट जा रहा है ए प्लस बी। अब ये क्या है भाई, ये है एंड गेट। तो एंड गेट क्या करता है, दोनों इनपुट का डॉट कर देता है। तो फाइनली एक्स आपको मिलेगा A dot A plus B. बात समझ आई कि नहीं? A dot A plus B आपको फाइनली मिल जाएगा। समझ पा रहे हो? बस, तो फाइनल एक्सप्रेशन आपके पास आ गया है A dot A plus B. अब बस इसमें पुट करके देख लो, दोनों जीरो जीरो हैं तो, तो ओवरऑल जीरो आ ही रहा है, दोनों वन वन है तो वन डॉट वन आपको वन मिल ही रहा है, वन डॉट जीरो तो ए तो वन है तो वन का डॉट किया जीरो प्लस वन यानी वन डॉट वन, फिर से क्या आ गया वन, और जीरो और वन तो ए को रख दो जीरो, जीरो का डॉट आप कर रहे हो वन प्लस जीरो के साथ तो फिर से क्या आ जाएगा जीरो। क्लियर है कि नहीं? बोलो भाई। सिर्फ आपको फाइनल एक्सप्रेशन निकालना है और उसमें पुट कर करके देख लेनी है वैल्यूज। जैसे एक क्वेश्चन देखो, एक्स आपको दिया गया है मान लो A dot B dot C, ठीक है ना, ये मान लो कि हमें दिया गया है, तो आपको बताना है find x for A is equal to one, B is equal to one and C is equal to zero. Try करो, बताओ क्या आएगा। हाँ भाई, तो बड़ा ही आसान सा है। एक्स आपको पता है A dot B dot C का बार, ठीक है, तो बी डॉट सी तो आपको जीरो मिल गया है, उसका बार यानी कि वन, तो बेसिकली वन डॉट वन यानी कि क्या आ जाना चाहिए, वन आ जाना चाहिए। बढ़िया, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं।
ठीक है, ये मान लो ए है और ये मान लो बी है, तो आपको x की वैल्यू बतानी है in terms of A and B। X की वैल्यू क्या होगी in terms of A and B? Try करो। हम्म, चलो देखो, तो यहाँ से इनपुट हमें पता है क्या दिया गया है, ए, और ये इनपुट नॉट गेट से पास करके आया है क्योंकि, तो यहाँ मिल जाएगा आपको बी बार। सिमिलरली यहाँ पे आपको इनपुट दिया गया है ए बार और यहाँ इनपुट दिया गया है किसका, बी का। तो एंड गेट को क्रॉस करते ही यहाँ आपको मिलेगा ए डॉट बी बार, है कि नहीं, और यहाँ एंड गेट को क्रॉस करते ही आपको मिलेगा ए बार डॉट बी। इन दोनों को और गेट में डाला गया है, यानी कि दोनों इनपुट को आपको क्या करना है, ऐड, तो A dot B bar plus A bar dot B. अब ट्रूथ टेबल अगर पूछी जाए तो बड़ी आसान है बनाना, अगर हम एक्सप्रेशन निकाल सकते हैं तो ट्रूथ टेबल भी बना सकते हैं। ठीक है, तो ये है आपका लॉजिक गेट। किसी को कोई डाउट? तो आज यहाँ लॉजिक गेट एंड करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करेंगे ट्रांजिस्टर, जो कि फाइनल टॉपिक होगा सेमीकंडक्टर का। तो हो सकता है नेक्स्ट क्लास में या मोस्ट प्रोबेबली उसके नेक्स्ट क्लास में चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा। ठीक है।